जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। क्या हाल चाल है बेटे आप लोगों के? तो जैसा कि हम अगर अपने प्रीवियस लेक्चर की बात करें तो प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको ट्रेडिंग अकाउंट के बारे में समझाया था और आपको बताया था कि जितने भी आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस रहेंगे वो सारे के सारे आपके किधर जाएंगे, ट्रेडिंग आपके किधर जाएंगे, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में जाएंगे। और जो आपका डायरेक्ट इनकम रहेगा वो आपका किधर जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाएगा। तो ये सारी बातें आप चाहो तो प्रीवियस का जो हमारा लेक्चर है उसमें आप जाके क्या कर सकते हो, देख सकते हो। आज क्या पढ़ेंगे सर? बेटा आज की क्लास, आज की क्लास में हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बारे में बात करेंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसे आप क्या कहते हैं, बैलेंस शीट। क्या कहते हैं, बैलेंस शीट। तो हम बैलेंस शीट के बारे में भी क्या करेंगे, आज की क्लास में चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर बिना किसी देरी के क्लास को स्टार्ट करते हैं। और क्लास को स्टार्ट करने से पहले आपने अगर हमारा अकाउंटिंग गुरु चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ जो हमारा एप्लीकेशन है आपकी सुविधा के लिए ही बनाया गया है, तो उसे आप डाउनलोड करके वहाँ से भी आप अपनी क्लास को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक है, ताकि ये जो आपका नोट्स है ये आपको वहाँ पे जो हमारा ऐप है, जो जो चीज़ें यहाँ पे लिखाई जा रही हैं या जो बुक्स हैं वो आपको ऐप पे मिल जाएगा एज इट इज़। ठीक है बेटा, तो चलिए फिर लिखते हैं। सबसे पहला हेडिंग आप लोग डालिए profit and loss account. Heading डालेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो जब आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की बात करते हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आपका ट्रेडिंग अकाउंट के बाद बनाए जाने वाला अकाउंट है। आपका किसके बाद बनाए जाने वाला अकाउंट है? ट्रेडिंग अकाउंट के बाद बनाए जाने वाला अकाउंट है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जब आप ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, यहाँ पे आप कहीं पे भी कोने स्टार दे के एक पॉइंट लिख लीजिएगा कि बेटा जब आप ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशन में एक पॉइंट आपने पढ़ा था सोल प्रोपराइटर। क्या पॉइंट पढ़ा था आपने? सोल प्रोपराइटर। ठीक है, एक पॉइंट आपने ये भी पढ़ा था सर पार्टनरशिप, ये पॉइंट भी आपने पढ़ा था। पार्टनरशिप के साथ आपने एक पॉइंट पढ़ा था कंपनी अकाउंट। ठीक है, क्या पढ़ा था आपने? कंपनी अकाउंट। तो अब अगर हम बात करें ट्रेडिंग अकाउंट की, ध्यान से सुनिएगा, तो ट्रेडिंग अकाउंट आपका सोल प्रोपराइटरशिप में बनाई जाती है, पार्टनरशिप में बनाई जाती है, लेकिन कंपनी अकाउंट में नहीं बनाई जाती है। यानी कंपनी ऑर्गेनाइजेशन की जब आप बात करेंगे तो कंपनी ऑर्गेनाइजेशन में ट्रेडिंग अकाउंट बनाया ही नहीं जाता। ठीक है।
फिर उसके बाद जब हम प्रॉफिट लॉस की बात करते हैं, क्या करते हैं, प्रॉफिट और लॉस की बात करते हैं, तो यहाँ पे आपका सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करें तो हम प्रॉफिट एंड Loss Account बनाते हैं। क्या बनाते हैं? प्रॉफिट एंड Loss Account बनाते हैं। यहाँ पर पार्टनरशिप में भी हम लोग क्या बनाते हैं, प्रॉफिट एंड Loss Account बनाते हैं। लेकिन जब आप कंपनी की बात करते हो बाबू, तो कंपनी में हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाते हैं। ये डिफरेंस आपको जानना है, ठीक है, ये डिफरेंस आपको क्या करना है, जानना है। बात इतनी समझ में आ गई। तो किसी ने पूछा कि ज़रा बताओ क्या कंपनी में प्रॉफिट एंड Loss Account बनता है या स्टेटमेंट बनता है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, स्टेटमेंट बनता है। अब आपके दिमाग में आएगा, आएगा कि सर एक बात बताओ, प्रॉफिट एंड Loss Account और प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में अंतर क्या है? अंतर क्या है? तो अंतर ये होता है बेटा कि यहाँ पर हम जो भी ट्रांजैक्शन लिखते हैं वो दो साइडेड में लिखते हैं, एक साइड आपका डेबिट होता है और एक साइड आपका क्या होता है, क्रेडिट होता है। लेकिन जब हम स्टेटमेंट की बात करते हैं तो स्टेटमेंट का मतलब क्या है, ना तो डेबिट ना तो क्रेडिट। मतलब हमें जो भी प्रेजेंटेशन करनी है वो प्रेजेंटेशन, जैसे हम, अ, आपका क्या बनाते थे, अ, कैश फ्लो देखे हो कभी आप लोग, कैश फ्लो, तो कैश फ्लो स्टेटमेंट देखे हो ना, तो कैश फ्लो स्टेटमेंट की तरह ही हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट क्या करते हैं, अपना बनाते हैं। जब अभी आप लोग सोल प्रोपराइटरशिप पढ़ रहे हैं तो अभी आप पार्टनर से, अ, प्रॉफिट एंड Loss Account पढ़ेंगे। जब आप कंपनी पढ़ेंगे, मतलब जब आप कभी मैनेजमेंट Account पढ़ेंगे तो मैनेजमेंट Account में आप लोग Account नहीं बल्कि क्या पढ़ेंगे, स्टेटमेंट पढ़ेंगे। बात क्लियर हो गई। अच्छा एक चीज़ और सर, एक बात बताइए, बैलेंस शीट में क्या कोई चेंजेस रहेगा? बिल्कुल चेंजेस रहेगा। यहाँ पे आप क्या करेंगे, जो आप बैलेंस शीट बनाते हैं वो भी आप Account फॉर्म में बनाते हैं। किसमें बनाते हैं? Account फॉर्म, ठीक है, Account फॉर्म में बनाते हैं। तो Account फॉर्म का मतलब ये है कि लायबिलिटी अमाउंट एसेट्स अमाउंट। हाँ, यहाँ पे आपका डेबिट क्रेडिट नहीं होता, मैं पहले बता दे रहा हूँ, लेकिन आप इसे कैसे बनाते हैं, Account फॉर्म में बनाते हैं। देखो Account फॉर्म को जानने के लिए आप ऐसे दो कॉलम आप ऐसे बना दो, इस तरीके का अगर फॉर्म बना तो ये क्या हो गया, Account फॉर्म। लेकिन अगर स्टेटमेंट की बात करोगे तो स्टेटमेंट में कोई Account फॉर्म तो आएगा नहीं, तो फिर ये क्या हो जाएगा आपका पर्टिकुलर अमाउंट। क्या हो जाएगा बेटा, पर्टिकुलर अमाउंट। तो ये हो गया आपका स्टेटमेंट फॉर्म, ये हो गया आपका क्या, स्टेटमेंट फॉर्म, और ये हो गया आपका क्या बेटा, Account फॉर्म। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो ये कुछ बेसिक डिफरेंस हैं जो कि आपको जानने बहुत आवश्यक हैं।
As a being, uh, being a, uh, graduate student, graduation student, आपको ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको क्या होनी चाहिए बेटा, पता होनी चाहिए। बाकी प्रॉफिट एंड लॉस तो सबको पता है कि सर जितने भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं उसे हमें डेबिट साइड भेजना है, या जितने भी हमारे इनडायरेक्ट इनकम होते हैं उसे हमें क्रेडिट भेजना है, ये सबको पता रहता है। लेकिन ये जो बेसिक चीज़ें हैं, ये बेसिक चीज़ें कुछ जीनियस बच्चों को पता रहती हैं, और वो जीनियस बच्चे कौन होते हैं? जो अकाउंटिंग गुरु से पढ़ते हैं। चलिए, जो का पार्ट, लेकिन सीरियस हैं हम। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो इतनी बातें आप लोगों ने लिख ली बेटा, इसमें तो कोई समस्या नहीं है ना। देखो ये चीज़ें, इस तरीके के क्वेश्चन सर कहाँ आएंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। इस तरीके के क्वेश्चन बेटा जब आप लोग कभी भी, अ, commerce की फील्ड में जब आप तैयारी करेंगे, जैसे मान लीजिए आप यूपी टीजीटी पीजीटी करते हैं, केंद्रीय विद्यालय की करते हैं, नेट जीआरएफ की को, अ, अ, प्र-, पेपर देते हैं, तो वहाँ पे इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, जो कि बेसिक चीज़ें हैं और ना पता होने के कारण बच्चे उसमें सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं, ठीक है बेटा। चलिए, तो हम बात कर रहे थे आपके प्रॉफिट एंड लॉस की। तो प्रॉफिट एंड लॉस में जरा लिखेंगे सभी लोग अब स्टार देके, ऑल इनडायरेक्ट, अमन नल खुला है, all indirect expenses, all indirect expenses will be, will be recorded, will be recorded at debit side of profit and loss account, debit side of profit and loss account. मतलब जितने भी आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, जितने भी आपके क्या हैं बेटा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, वो सारे के सारे आपके क्या हो जाएंगे, किस तरफ चले जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के चले साथ चले जाएंगे। मतलब डायरेक्ट को छोड़कर, डायरेक्ट को छोड़कर बाकी बचे कुचे जितने भी खर्चे हैं सारे के सारे कहाँ चले जाएंगे, आपके प्रॉफिट एंड लॉस में चले जाएंगे। बात क्लियर हो गई। ठीक उसी प्रकार से all indirect income, all indirect income will be recorded will be recorded at credit side of profit and loss account, credit side of profit and loss account. बताइए बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया, पॉइंट क्लियर हो गया? अच्छा एक चीज़ और जानिएगा कि जब आप प्रॉफिट एंड लॉस की स्टार्टिंग करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस की क्या करते हैं बेटा, स्टार्टिंग करते हैं, तो प्रॉफिट एंड लॉस की स्टार्टिंग आपकी जानते हो किससे होती है, किससे होती है सर? या तो ग्रॉस प्रॉफिट से होगा, या तो किससे होगा, ग्रॉस प्रॉफिट से होगा, या फिर किससे होगा बेटा, ग्रॉस लॉस से होगा। या तो ग्रॉस प्रॉफिट से होगा या तो किससे होगा, ग्रॉस लॉस से। अच्छा ग्रॉस प्रॉफिट है तो ऑब्वियसली इसे किस साइड भेजेंगे, क्रेडिट साइड। ग्रॉस लॉस है तो किस साइड भेजेंगे आपका, डेबिट साइड भेजेंगे। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, ओके। एक और लास्ट पॉइंट लिख लीजिए, final balance, final balance of profit and loss. एक बात बताइए, final balance of profit and loss क्या आएगा भाई? Final balance of profit and loss account या तो क्या आएगा बेटा, नेट प्रॉफिट आएगा, या तो क्या आएगा आपका, नेट लॉस आएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई? अच्छा नेट प्रॉफिट कब आएगा? जब आपका क्रेडिट साइड ज़्यादा रहेगा आपके किससे, डेबिट साइड से, यानी income is a greater than या मोर देन एक्सपेंसेस। और सर मान लो अलग हो गया तो income is a less than expenses, तो देन बैलेंस क्या आ जाएगा बेटा आपका, नेट लॉस आ जाएगा। कोई समस्या तो नहीं ना इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं? नोट डाउन कर लीजिए इतनी बातें, इतनी बातें क्या कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। और फिर उसके बाद अगला हेडिंग जरा सभी लोग लिखेंगे, format of profit and loss account, format of profit and loss account, format of profit and loss account. लिख लिया हेडिंग सबने? अब देखो जब आप format of profit and loss account की बात करते हो तो मैंने आपसे क्या कहा कि बेटा इसकी स्टार्टिंग किससे होती है आपकी, ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस से, है ना बाबू? Format of profit and loss account. चलिए बनाएंगे, ज़्यादा मत बनाइएगा, छः सात लाइन का बनाइएगा बस।
सर किताब में तो एक पन्ना का दिया है। तो बेटा किताब वाले हैं, उनको क्या है, वो एक पन्ना क्या दस पन्ना लिख देंगे, बच्चे हो जाएंगे उसी में कंफ्यूज कि अरे सर इतना बड़ा, इतना बड़ा। और बच्चे भी हमारे इतने लायक हैं कि बड़ा नाम देख के ही भाग जाते हैं। तो बेटा पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट। तो देखिए ध्यान से, तो क्रेडिट की शुरुआत हम लोग किससे करते हैं आपका? बाई ग्रॉस प्रॉफिट, बाई क्या? ग्रॉस प्रॉफिट। और ये बैलेंस कहाँ से आया है? Balance transfer from trading account. ये लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस मैंने ऐसे ही लिख दिया है कि balance transfer from trading account, मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा है। क्वेश्चन जब आप करेंगे तो ये लिखना नहीं है, बल्कि सिर्फ ग्रॉस प्रॉफिट लिखना है, ठीक है। Balance transfer from trading account नहीं लिखना है, बल्कि क्या लिखना है आपको? ग्रॉस प्रॉफिट लिखना है। क्लियर हो गया? फिर मान लो अगर कोई लॉस होता तो उसे किस साइड लिखते फिर हम लोग? डेबिट साइड, यानी टू ग्रॉस लॉस, ठीक है। तो ये भी आपका कहाँ से आया होगा? ट्रेडिंग अकाउंट से ही आया होगा, कोई समस्या तो नहीं ना इसमें। अब देखिए जितने भी आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंस हैं, जितने भी आपके क्या हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस हैं, वो किधर चले जाएंगे आपके? डेबिट साइड, है ना। मैं यहाँ पे लिखूं ऑल इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। देखो ये पॉइंट लिखा है ना, all indirect expenses is a transfer from कहाँ? डेबिट साइड। तो सर कुछ एग्जांपल दो तब मजा आएगा। तो देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया टू सैलरी, टू सैलरी, ठीक है बेटा। सैलरी के बाद टू रेंट, फिर टू, अब देखिए कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा wages. Wages is not your direct indirect expense, it is your indirect expense ना। Wages is not your indirect expense, it is a direct expense. तो ये कहाँ जाएगा आपका? ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा, ना कि आपके पीएल में जाएगा, ठीक है ना बेटा। Office lighting, office lighting to depreciation of machinery या एसेट्स लिख लीजिएगा, ठीक है, टू लॉस, टू लॉस, अब लॉस में कुछ भी आप लिख लीजिएगा अपना। तो ये जितने भी आपके बचे कुचे खर्चे हैं वो आपके किधर चले जाएंगे बेटा, डेबिट साइड में चले जाएंगे। किधर जाएंगे आपके, डेबिट साइड में चले जाएंगे। और उसी तरीके से मान लीजिए अगर कोई इनकम आ जाती है, जैसे मैंने आपसे कहा था कि अगर सिर्फ रेंट है, अगर सिर्फ क्या है आपका रेंट है, तो वो किधर जाएगा आपका, डेबिट साइड में जाएगा। और लेकिन अगर रेंट रिसीव है तो किधर जाएगा आपका, क्रेडिट साइड में। रेंट रिसीव, ठीक है, बाई कमीशन रिसीव। अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर एक बात बताओ, अगर रेंट रिसीव हो सकता है तो सैलरी भी रिसीव हो सकता है। तो मेरा आपसे एक सवाल है बेटा, आप बिजनेस हैं कि आप एम्प्लॉई हैं? सर हम बिजनेस हैं। तो बेटा बिजनेस को कभी सैलरी रिसीव होगी? फीस रिसीव हो सकती है, फीस, ठीक है, सैलरी नहीं रिसीव होगी, ठीक है बेटा। फिर उसके बाद by interest receive, by interest receive, और फिर उसके बाद लास्ट में आपका क्या आ जाएगा, नेट प्रॉफिट। अच्छा, नेट प्रॉफिट कब आएगा? जब आपका सी आर ज़्यादा रहेगा आपके किससे, डी आर से। और अगर सर मान लीजिए हमारा डी आर ज़्यादा है तो फिर आपका क्या आ जाएगा, नेट लॉस आ जाएगा, यानी C R is a less than D R. Note down करेंगे। अगला क्वेश्चन लिखेंगे, अगला पॉइंट लिखेंगे, बैलेंस शीट। देखो क्वेश्चन बैलेंस शीट को समझाने के बाद कराएंगे, ठीक है बेटा, तब जाके मज़ा आएगा जब आपको ट्रेडिंग अकाउंट, बैलेंस शीट और, अ, आपका पीएल अकाउंट एक साथ बनाना रहेगा। बैलेंस शीट, तो देखो जब आप बैलेंस शीट की बात करते हो तो कुछ पॉइंट इसके बारे में जान लो। बैलेंस शीट लिखेंगे, with the help of balance sheet, with the help of balance sheet Organization will be will be no will be no financial position, will be no financial position. यानी कहने का मतलब क्या है बेटा कि Balance Sheet की सहायता से आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की क्या पता कर सकते हैं बेटा, फाइनेंशियल पोजीशन को आप क्या कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। अच्छा, नेट रिजल्ट कैसे पता चलता है? एक सवाल कि sir how to calculate, how to find net result. तो बेटा नेट रिजल्ट कैसे पता चलता है आपका Profit & Loss Account से, ठीक है। यहाँ पे आप एक पॉइंट और लिख लीजिएगा स्टार देके, with the help of Profit & Loss Account, with the जगह बची होगी ना, with the help of Profit & Loss Account, Profit & Loss Account, no net result of organization, net result of organization, ठीक है बेटा। या कब ठीक होगी भाई? <clears throat> समझ में, समझ में आ गया भैया? चलो आगे देखो, एक पॉइंट और लिखो, Balance Sheet is a prepare, Balance Sheet is prepare prepared on particular, particular date, particular date. ये पॉइंट बहुत ध्यान से समझो, ठीक है। ये क्या लिखा है बेटा, पर्टिकुलर डेट, यानी जो आपकी Balance Sheet होती है वो एक निश्चित तिथि को बनाई जाती है। और निश्चित तिथि का मतलब क्या है कि जैसे ही आप अपना नेट रिजल्ट फाइंड कर लेते हैं, आप क्या कर लेते हैं, जैसे ही नेट रिजल्ट फाइंड कर लेते हैं वैसे ही आप अपनी फाइनेंशियल पोजीशन भी क्या करना चाहते हैं, पता करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि मान लीजिए आपको ब-, प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, तो इसका मतलब आपकी फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी होगी कि खराब होगी? ऑब्वियसली सर अच्छी होगी। सर इन केस लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, क्या होगी? खराब होगी। लेकिन ये तो मैंने एक सीधा स्टेटमेंट दे दिया कि प्रॉफिट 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 तो फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी।
लॉस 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 मतलब फाइनेंशियल पोजीशन खराब। लेकिन फिर मैंने कहा एक बार प्रॉफिट हुआ, फिर लॉस हुआ, फिर प्रॉफिट हुआ, फिर लॉस हुआ, फिर प्रॉफिट प्रॉफिट, फिर लॉस लॉस। अब बताओ फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी कि खराब? पहली बार में आपने बिना सोचे आंसर दे दिया कि सर अच्छी होगी, लेकिन तीसरे वाले केस में अब आपको सोचना पड़ेगा कि सर हम अच्छा बोलें कि खराब बोलें, हम अच्छा बोलें कि खराब बोलें। अच्छा बोलेंगे तो हो सकता है खराब आंसर आ जाए, खराब बोलेंगे तो हो सकता है अच्छा आंसर आ जाए। तो इसी वजह से आपको क्या बनाना पड़ेगा, बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो बैलेंस शीट इसलिए बनाते हैं क्योंकि हमको, हमको यानी ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंशियल पोजीशन क्या करनी होती है, पता करनी होती है। और ये कब बनाया जाता है, पर्टिकुलर डेट पर। और ये जो पर्टिकुलर डेट होता है ये जर्नली आपका क्या होता है बेटा, एंड ऑफ द ईयर होता है। क्या होता है आपका, एंड ऑफ द ईयर होता है। और जैसे ही आप एंड ऑफ द ईयर कहते हैं, आपके सामने दो ईयर आ जाता है कि नहीं आ जाता? एक आपका कैलेंडर ईयर आ जाता है और एक आपका क्या आ जाता है, फाइनेंशियल ईयर आ जाता है। तो कैलेंडर ईयर की स्टार्टिंग हम लोग कब से करते थे? कैलेंडर ईयर की स्टार्टिंग हमारी होती थी 1 जनवरी से 31 दिसंबर, ये कैलेंडर ईयर है। और फाइनेंशियल ईयर की कब होती थी? 1 अप्रैल से 31 मार्च। तो ये होती थी हमारी फाइनेंशियल ईयर। ठीक है बेटा। अब ये मैं क्यों, मैंने क्यों कहा, इसलिए कहा बेटा कि जब मैं आपको ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझा रहा था तो ऑर्गेनाइजेशन में मैंने आपको बताया था कि आपको बैलेंस शीट बनानी है, है ना, बैलेंस शीट सब में बनेगी। तो आप एक चीज याद रखिएगा कि ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन, सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप, कोई भी ईयर फॉलो कर सकते हैं। इनके पास ईयर को चुनने का क्या रहता है, ऑप्शन रहता है। मतलब चाहे तो कैलेंडर फॉलो कर लें, चाहे तो क्या फॉलो कर लें, फाइनेंशियल। लेकिन जो आपकी कंपनी होती है ये लीगल रिप्रेजेंटेटिव होती है, या आप ये भी कह सकते हो कि आर्टिफिशियल होती है, लीगल आर्टिफिशियल आइडेंटिटी होती है इसकी। तो इसकी वजह से इसको ऑलवेज फॉलो करना पड़ेगा, क्या, फाइनेंशियल फॉलो करना पड़ेगा। ऑलवेज इसको क्या फॉलो करना पड़ेगा, फाइनेंशियल। बात समझ में आ गई? यानी कैलेंडर और फाइनेंशियल का ऑप्शन है किसके पास, सिर्फ दो लोगों के पास, सोल और पार्टनरशिप। और कंपनी के पास क्या है बेटा, कोई ऑप्शन नहीं है, इसको फॉलो करना पड़ेगा क्या आपका, फाइनेंशियल ही फॉलो करना पड़ेगा। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए एक पॉइंट और लास्ट लिख लीजिए।
देखो Vipul Sir दवाई लाए होंगे यार। हाँ, तीसरा पॉइंट देखो, balance sheet have two aspect, balance sheet have two aspect. एक आपका क्या रहेगा बेटा, एसेट्स, और दूसरा क्या रहेगा आपका, लाइबिलिटी। एक आपका एसेट्स और दूसरा आपका क्या, लाइबिलिटी। नोट डाउन कर लीजिए। और फिर उसके बाद आपको अब हम इन दोनों एस्पेक्ट के बारे में क्या करते हैं बेटा, समझाते हैं। चलो अब देखो, तो मैंने आपसे कहा कि बैलेंस शीट के कितने भाग होते हैं बेटा, दो भाग होते हैं, एक होता है एसेट्स और एक होता है आपका क्या, लाइबिलिटी होता है। ठीक है, तो अब एसेट्स साइड को हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखते हैं, और एसेट साइड को देखने के बाद फिर हम आपका किस साइड को देखेंगे, लाइबिलिटी साइड को देखेंगे। इससे क्या होगा कि आप फॉर्मेट को ड्राफ्ट करने से पहले ही फॉर्मेट में क्या-क्या चीजें आएँगी वो आप उसे क्या कर लोगे, जान लोगे। ठीक है, आपको रटना नहीं है, मैं पहले बता रहा हूं, रटना नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट को क्या करना है, समझना है। चलिए सबसे पहले क्या समझेंगे, एसेट्स वाला पोर्शन समझेंगे हम लोग। ठीक है बेटा, तो जब आप एसेट्स की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो बेटा, एसेट्स की बात करते हो, तो एसेट्स को समझने के लिए आ, मैंने आपको already basic terms of accounting में बता रखा है कि एसेट्स क्या होती है। एसेट्स आपका अमाउंट जो कि फ्यूचर बेनिफिट के लिए यूज होता है, जिसे हम कैश में कन्वर्ट करते हैं, तो वो सब मीनिंग वीनिंग की बात थी। अभी हम इसके फॉर्म को समझेंगे, इसके पार्ट को समझेंगे। देखो एसेट्स को अगर आपको जानना है तो एसेट्स को जानने से पहले, जानने के बाद वो तो आपने मीनिंग जान ही लिया, उसके बाद आपको ये जानना है कि एसेट्स आपकी दो भागों में बांटी जाती है। कितने भागों में हमें इसे रिकॉर्ड करना होता है? दो भागों में इसे हमें रिकॉर्ड करना रहता है। क्लियर हो गया बेटा? एक है आपका फिक्स एसेट्स, एक है आपका क्या, फिक्स एसेट्स, और दूसरा है आपका बेटा करंट एसेट्स। ठीक है, अच्छा फिक्स एसेट्स में आपके कितने पोर्शन होते हैं? दो पोर्शन होते हैं। ठीक है, एक होता है आपका टेंजिबल पोर्शन, ठीक है, टेंजिबल फिक्स एसेट्स, और दूसरा होता है आपका क्या, इनटेंजिबल फिक्स एसेट्स।
एक होता है टेंजिबल फिक्स एसेट्स और दूसरा क्या होता है आपका इनटेंजिबल एसेट्स। अब उसके बाद स्क्रीनशॉट ले लो। अब टेंजिबल में क्या होगा कहानी कि सर जिसको आप क्या कर सको, देख सको, और जिसको आप क्या कर सको, छू सको, सही है। अब जैसे बिल्डिंग हो गया, लैंड हो गया, फर्नीचर हो गया, मशीनरी हो गया, क्या हो गया बेटा, मशीनरी हो गया। तो ये एग्जाम्पल हैं किसके आपके, टेंजिबल फिक्स एसेट्स के। क्लियर हो गया ना। इनटेंजिबल की बात करेंगे, जिसको आप ना तो देख पाओगे, जिसको आप ना तो क्या कर पाओगे, छू पाओगे, जिसको आप ना तो देख पाओगे ना ही क्या कर पाओगे, छू पाओगे। अब इसमें जो फेमस एग्जाम्पल है क्या है आपका, गुडविल। फिर और क्या है आपका, कॉपीराइट। ठीक है, क्या होता है आपका कॉपीराइट। और आपको मैं बताऊं, आपको आ, ये पढ़ना है, ये चैप्टर कॉपीराइट वाला चैप्टर पढ़ना है, रॉयल्टी भी आपको पढ़ना है, मतलब रॉयल्टी में ही कॉपीराइट है, ये वाला चैप्टर आपको क्या करना है, पढ़ना है। ठीक है, फिर उसके बाद पेटेंट हो गया, फिर क्या हो गया आपका, सॉफ्टवेयर हो गया। तो ये वो एग्जाम्पल हैं किसके, इंटैंजिबल फिक्स एसेट्स के एग्जाम्पल हैं। बात क्लियर हो गई बाबू। अच्छा सर, करंट में क्या है? तो करंट की जब हम बात करेंगे तो करंट मतलब जो आपका विद इन अ 365 डेज या 12 मंथ के अंदर अंदर आप उसको यूज कर लेते हैं, या फिर वो आपका कैश में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। पॉइंट क्लियर है। अब इसमें जो सबसे पहला फेमस एग्जांपल है कैश है, फिर क्या है आपका, बैंक है, डेटर है, ठीक है, स्टॉक है। और मैं स्टॉक की अगर बात कर रहा हूं तो ये कौन सा स्टॉक होगा, क्लोजिंग स्टॉक, ओपनिंग मत लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपका बिल रिसीबल है, क्या है आपका, बिल रिसीबल है, ठीक है भैया। फिर उसके बाद क्या है, एक्रूड इनकम है, क्या है आपका? एक्रूड इनकम है। फिर प्रीपेड एक्सपेंस है। क्या है आपका? प्रीपेड एक्सपेंस है। तो this is the example of the fix assets. अब देखो मैं आपको बताऊं, अगर आप अपनी किताब की बैलेंस शीट उठा के चेक करोगे ना, तो ये जो मैंने आपको यहाँ पे लिखाया है ये सब आपका कैसे लिखा है? सीक्वेंस से लिखा है। यानी building, land, furniture, machine, goodwill, copyright, patent, software, cash, bank, debtor, stock, bill receivable, accrued income, prepaid expense. यानी हमने क्या किया कि सबको एक साथ ना लिखकर उसको क्या कर दिया, क्लासीफाई कर दिया। तो क्लासिफिकेशन से दो फायदा हुआ आपको। एक फायदा ये हुआ तो आपने ये जान लिया कि सर इसमें क्या-क्या आएगा। दूसरा आपने ये जान लिया कि सर एसेट्स के कितने पार्ट होते हैं, ये भी आपने जान लिया। तो दो फायदा हो गया कि नहीं हो गया हमारा। अब ये तो हो गया हमारा, ये ये हो गया हमारा, चलिए देखेंगे। तो ये हो गया हमारा कौन सा साइड, एसेट साइड। अब बारी है किसकी बेटा, लाइबिलिटी साइड की देखने की। तो देखो जब आप लाइबिलिटी साइड की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, लाइबिलिटी साइड की, तो लाइबिलिटी साइड को हम दो भागों में क्लासीफाई करते हैं। कितने भागों में क्लासीफाई करते हैं बेटा, दो भागों में क्लासीफाई करते हैं। एक होता है आपका एक्सटर्नल लाइबिलिटी, एक होता है हमारा क्या, एक्सटर्नल लाइबिलिटी, और एक होगा आपका क्या, इंटरनल लायबिलिटी। अब कुछ बच्चों के दिमाग में एक कीड़ा घूमने लगा होगा कि सर हमने तो ये सब पढ़ा ही नहीं था, हमने तो पढ़ा था कि liability are classified in two part, one is the long term liability, second one is the short term liability. सही बात है, आपने पढ़ा बिल्कुल सही है, बस आपने नब्बे परसेंट पढ़ा, दस परसेंट नहीं पढ़ा। दस परसेंट अभी पढ़ लो। Business and businessman both are a different, both are a separated. तो अगर आप बिजनेस की लायबिलिटी की बात करोगे तो बिजनेस की लायबिलिटी ओनर को लेकर भी तो है, बाहर वाले पर्सन को भी लेकर है और आपके ओनर को भी लेकर है। तो जो ओनर को लेकर बिजनेस की लायबिलिटी है उस लायबिलिटी को हम लोग कहते हैं आपकी इंटरनल लायबिलिटी। हम मुंह नहीं मोड़ सकते कि सर ये मेरी लायबिलिटी नहीं है, लायबिलिटी तो है, देना पड़ेगा। अगर आपने डिसोल्यूशन नाम का जब चैप्टर पढ़ा होगा तो उसमें आखिरी में क्या किया जाता था कि एसेट्स लायबिलिटी का पेमेंट करने के बाद पैसा फिर किसको दे दिया जाता था, पार्टनर को दे दिया जाता था। अगर लायबिलिटी ना होती तो देते ही क्यों? समझ में आया? तो लायबिलिटी को हम दो भाग तो उसमें इंटरनल एक्सटर्नल में नहीं, अ, क्या कहते हैं बांटते, अ, sorry long term short term में नहीं बांटते, बल्कि किसमें बांटते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल में। और जबकि एक्सटर्नल को फिर क्या करते हैं हम, दो भागों में बांटते हैं। यानी ये जो लायबिलिटी है ये किससे रिलेटेड है, आपके आउटसाइडर से रिलेटेड है। और ये जो लायबिलिटी है वो किससे रिलेटेड है, आपके इनसाइडर से। अच्छा आप क्या कह दो, ओनर कह दो। इनसाइडर तो ऐसा लग रहा है किसी हॉलीवुड पिक्चर का नाम बता रहे हो आप। <laughs> चलिए देखो, अब आउटसाइडर की जब हम बात करते हैं तो पहले आउटसाइडर वाले को देखते हैं। तो आउटसाइडर को कितने भागों में कन्वर्ट करते हैं हम लोग, दो भाग में, जैसे आप करते आ रहे हो। क्या होगा आपका लॉन्ग टर्म लायबिलिटी और दूसरी क्या होगी बेटा आपकी शॉर्ट टर्म लायबिलिटी। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म जिस जो आपका बारह महीने के बाद तक देना है। कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि सर बारह महीने के बाद देना है या बारह महीने के बाद तक देना है, दोनों में सिर्फ एक चीज का अंतर है। अगर आप सिर्फ ये बोलें कि सर बारह महीने बाद देना है, तो इसका मतलब ये है कि आप बारह महीने के बाद भुगतान कर रहे हो, और बारह महीने तक देना है, बारह महीने के बाद तक देना है, इसका मतलब है कि आप बारह महीने एक दो तीन चार पाँच छः सात करते करते बारह महीने से के बाद तक आप पैसा क्या कर रहे हो, दे रहे हो। क्लियर हो गया बेटा? तो इसमें जो सबसे पहला फेमस एग्जाम्पल है जिसे हम लिखते हैं आपका बैंक लोन दूसरा है आपका डेवेंचर, जिसे आप बड़े प्यार से ऋण पत्र कहते थे। Long term borrowing, long term borrowing मतलब उधार लिया छः साल के लिए। अच्छा, बैंक लोन और लॉन्ग टर्म बोरोइंग में क्या अंतर है, ध्यान से सुनिएगा। लॉन्ग टर्म बोरोइंग का मतलब कि हमने लोन तो लिया लेकिन बैंक से ना लेके किसी आउटसाइडर से ले लिया, किसी दूसरे व्यक्ति से ले लिया, चाची से ले लिया, चाचा से ले लिया, अपनी मेहरारू से ले लिया। नहीं, मेहरारू से नहीं, घर का पैसा नहीं छेड़ना, ठीक है। नहीं आज तक, हाँ अच्छा याद हो गया, अच्छा याद दिला दिया आपने। एक बार मैंने गलती से एक हज़ार रुपया लिया था दो हज़ार उन्नीस में। क्या चल रहा है? दो हज़ार चौबीस। आज तक मैंने, मुझे समझ में नहीं आया कि मैंने उसके बदले कितना रुपया दिया है, ठीक है। और जब भी, भी कुछ यही होता है तो यही सबसे पहले ताना मिलता है कि आपने पैसा लिया था, ठीक है। तो मैंने, मैं भी कहता हूँ ठीक है, हंसी खुशी ऐसे चलती रही ज़िंदगी, बाकी तो ठीक है। आगे देखेंगे, इसमें देखिए क्या एग्जाम्पल होगा। सबसे पहला एग्जाम्पल हम लेते हैं बिल पेबल का, फिर क्या लेते हैं आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का, एडवांस इनकम का, एडवांस इनकम का, ठीक है बेटा, क्रेडिटर का। तो this is the example of short term liability, this is the example of short term liability. बात क्लियर हो गई बेटा, चले आगे। एंड देन उसके बाद अब बात है ओनर की, इसको ध्यान से देखेंगे। तो ओनर की जब आप बात करते हो तो ओनर को सर क्या क्या देना है ये जानो भाई। जो ओनर को देना है वही बिजनेस की लाइबिलिटी है। ओनर को क्या क्या देना है सर? ओनर की कैपिटल जो उसने इन्वेस्ट की है, ओनर की कैपिटल जो उसने क्या कर रखी है, इन्वेस्ट। सर जो नेट प्रॉफिट हमारा आया था, जो हमारा क्या आया था, नेट प्रॉफिट आया था, वो किसका है? ओनर का ही तो है। सर मान लो कोई नेट लॉस हो तो वो क्या कर देंगे बेटा, माइनस कर देंगे। सर मान लीजिए अगर ओनर ने कुछ पैसा विड्रॉ किया हो तो क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। सर मान लीजिए ओनर की कैपिटल पर हमें इंटरेस्ट देने का प्रोविज़न हो तो क्या करेंगे? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने का प्रोविज़न हुआ हो तो क्या कर देंगे? जोड़ देंगे। सर मान लीजिए अगर इंटरेस्ट ओनर ने जो पैसा विड्रॉ किया था उस पर हमें ड्राइंग मिलने का प्रोविज़न हो तो उसे क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे सर। बात क्लियर हो गई बेटा? तो इतना सब कुछ करने के बाद जो बैलेंस आएगा वो आपका क्या कहलाएगा? ओनर लाइबिलिटी या इंटरनल लाइबिलिटी ऑफ बिजनेस कहलाएगा। अब आपके मन में एक शब्द आएगा कि सर एक बात बताओ, मान लो एडिशनल कैपिटल होता तो, तो जोड़ देते, एडिशनल कैपिटल होता तो क्या कर देते? जोड़ देते। अरे मैंने नहीं लिखा तो थोड़ा आप भी अपने बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करिए मालिक, ठीक है। क्या करेंगे? जोड़ देंगे। और मैं एक चीज़ और बताऊं आपको बेटा, आपके सामने क्लोजिंग कैपिटल का फॉर्मूला भी दिख रहा होगा। यहां पे मैं लिख ही दे रहा हूं एडिशनल कैपिटल। आपके सामने क्या क्लोजिंग कैपिटल का फॉर्मूला दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? कभी-कभी एग्जाम में पूछता है how to calculate closing capital. समझ गए? समझ गए कि नहीं समझ गए? हाँ, कोई ऐसा जो कहे सर नहीं समझ में आया, और अगर कोई ऐसा है जो कहे सर नहीं समझ में आया, तो बेटा ये जो जोड़ा गया है ना, यही सब फॉर्मूला ही तो है और कुछ थोड़ा ना अलग है। बात क्लियर हो गई बेटा? नोट डाउन करेंगे। चलिए, तो दिस इज द, अच्छा मेरी तबीयत नहीं ठीक लग रही है, तबीयत नहीं ठीक लग रही <clears throat> लग रही है इसलिए मैं क्लास को यहीं पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है।